Hello guys so welcome back to Chourasia Agro Farm. So guys आज जो है ये पोल्ट्री का अपडेट है एक, कि कल जो है ये आप ट्रे देख सकते हैं, ये जो है ये मेरा पोल्ट्री है, ठीक है, अंदर से अभी वीडियो बना रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या है कि पाँच अंडा और आज के दिन का एक अंडा मतलब छः अंडा, टोटल यहाँ पे छः अंडा था, ठीक है। आज मॉर्निंग पे मैं देख के गया, तो मैं तो ऐसा, मैंने तो ऐसा सोचा था कि चलो यहाँ पे अंडा है, मतलब जो डेली डेली जब मुर्गी अंडे को देखेगी तो ऑलरेडी वो बैठ जाएगी, ठीक है। बारह तेरह पंद्रह अंडे होने के बाद वो अंडे को सेकने के लिए बैठ जाएगी। लेकिन ये क्या हुआ कि छः अंडे थे आज मॉर्निंग पे मैंने देखा था, और मैं आज बस कल पाँच जब हुआ था और आज छः हुआ, तो मैं कल से ही सोच रहा था कि एक वीडियो बनाऊँ वीडियो बनाऊँ, लेकिन फिर पता नहीं। और अभी शाम को जब मैं आया उनको छोड़ने के लिए तो ये देखिए यहाँ पे पूरा भीगा हुआ है, मतलब तीन अंडे जो है वो अब हो सकता है कि उन्होंने झगड़ा करके फोड़ा हो या दौरा दौरी जब कर रहे थे तो उस टाइम पे फूटा हो, लेकिन जो भी है ये देखिए यहाँ पे कुछ नहीं है, बस आपको लिक्विड मिलेगा, पानी मिलेगा बस। इसका मतलब है कि तीन अंडे को उन्होंने फोड़ के और उसको खा लिया है, जो भी उसका ऊपर वाला जो भाग होता है वो इन्होंने खा लिया है। सो ये तो मतलब एक अलग ही टाइप का टेंशन हो गया। अब मुझे ये करना पड़ेगा कि ये जो अंडे हैं इनको घर पे ले जाके रखना पड़ेगा, और जब बारह तेरह पंद्रह अंडे जब हो जाएंगे, फिर मुर्गी जब उसको मतलब अंडों पर बैठना चाहेगी, उस टाइम पे सारे अंडे को दे के मुझे उन लोगों को बैठाना पड़ेगा, वरना ऐसा अगर हुआ तब तो भाई बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। ये देखिए, ये देखिए पूरा, ये देख सकते हैं आप, ठीक है, ये देखिए पूरा भीगा हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ जो है अभी नया, मतलब ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है, मतलब ऐसे अंडे टूटे हैं वो तो मेरा पास्ट में भी हुआ है मेरे साथ, लेकिन इस तरीके से <laughs> दो तीन अंडे अगर ये लोग तोड़ देंगे तब तो काफ़ी ज़्यादा ही नुकसान हो जाएगा। ये देखिए ये अंडा जो है ठीक तो है अंडा, लेकिन भीगा हुआ है, ठीक है, देखिए भीगा हुआ है। तो चलो ठीक है, तो इसको अभी ले जाते हैं और अब से अपना थोड़ा जो टेक्निक है उसमें थोड़ा कुछ चेंजेस करते हैं, थोड़ा बदलाव करते हैं। अब क्या करूँगा मैं, डेली बेसिस पे आऊँगा, अंडे जब भी दे देगी उसके बाद लेके जाके इसको अलग से रख दूँगा सेफली, ताकि अंडे जो है वो फूटे नहीं और कोई प्रॉब्लम ना हो। और बाद में जब मुर्गी बैठना चाहेगी उस टाइम पे मुर्गी को ले जाके अंडों पे बिठा दूँगा, ठीक है गाइस। ठीक है गाइस, तो thank you video देखने के लिए। और मैं एक छोटा किसान हूँ जो पोल्ट्री करता है, डेयरी करता है, मुर्गियों का फार्म, उसके बाद वेजिटेबल्स जो सब्जियाँ है वो उनका भी खेती करता हूँ। तो काफ़ी सारा चीज़ मतलब एग्रीकल्चर से, खेती बाड़ी से जुड़ा हुआ हर चीज़ करने का कोशिश करता हूँ। तो अगर आप मेरे साथ मेरे जर्नी में जुड़े रहना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you guys video देखने के लिए।